नाबालिग लड़की से दुष्कर्म के मामले में Asaram को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। वहीं इस मामले में आरोपी शिल्पी और शरद को बीस बीस साल की जेल की सजा हुई है। रेप के मामले में Asaram बीते पांच सालों से जेल में बंद है, लेकिन कोर्ट के इस फैसले के बाद उसे सारी जिंदगी जेल में गुजारनी होगी। हालांकि उनके सहयोगी कोर्ट के इस फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती देने की बात कर रहे हैं। आखिर क्या है ये मामला, समझे इस रिपोर्ट में। दुष्कर्म का यह मामला पहली बार साल दो हज़ार तेरह में सामने आया था, जहां शाहजहांपुर की रहने वाली सोलह साल की लड़की ने Asaram पर उनके जोधपुर आश्रम में रेप का आरोप लगाया था। यह मामला सुर्खियों में आने के बाद लोगों को एक झटका लगा। पीड़िता के परिजनों ने दिल्ली के कमला मार्केट थाने में मामला दर्ज कराया। बाद में इस मामले को जोधपुर ट्रांसफर कर दिया गया था। शुरुआती जांच के बाद जोधपुर पुलिस ने Asaram को गिरफ्तार कर लिया। बाद में कोर्ट ने उसे जेल भेज दिया था। नवंबर दो हज़ार तेरह में जोधपुर पुलिस ने Asaram और चार अन्य लोगों के खिलाफ चार्जशीट दायर की। इस चार्जशीट में कहा गया कि सोलह साल की लड़की के साथ Asaram ने रेप किया था। चार्जशीट दायर होने के बाद राजस्थान हाई कोर्ट ने जिला और सत्र न्यायालय को केस की हर दिन सुनवाई करने को कहा। इसके बाद जोधपुर की अदालत ने Asaram के खिलाफ बलात्कार, आपराधिक षड्यंत्र और अन्य अपराधों के लिए आरोप तय किए थे। Asaram पर तमाम आरोपों की सुनवाई के दौरान कई गवाहों की हत्या हुई, उनके अपहरण हुए और उन्हें धमकाया गया। रेप के मामले के मुख्य गवाह कृपाल सिंह को उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर के पुयावन इलाके में गोली मार दी गई। Asaram के करीबी रहे और बाद में सरकारी गवाह बन गए अमृत प्रजापति की राजकोट में कथित तौर पर हत्या कर दी गई। इसी तरह किसी जमाने में Asaram के बेहद खास रहे दिनेश गुप्ता की उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में कथित तौर पर हत्या कर दी गई। इसके अलावा सूरत की दो बहनों से रेप के गवाह अखिल गुप्ता की भी गोली मारकर हत्या कर दी गई। मामले की सुनवाई के दौरान कई गवाहों पर हमले हुए, उन्हें धमकाया गया और बयान बदलने का दबाव डाला गया। लेकिन करीब पांच सालों तक चली सुनवाई के बाद जोधपुर कोर्ट में जज मधुसूदन शर्मा ने Asaram को दोषी मानते हुए उम्र कैद की सजा सुनाई। सजा सुनते ही Asaram फूट फूट कर रोने लगा। उसे कोर्ट से सीधे जोधपुर जेल ले जाया गया है। इस फैसले पर पीड़िता के पिता ने कहा है कि अब हमें न्याय मिला है। मैं उन सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने इस लड़ाई में मेरी मदद की और मेरे साथ खड़े रहे।